नमस्कार साथियों, The Nursing Academy YouTube चैनल पर मैं आप सभी का श्वावित करता हूँ साथियों, एक नई सूचना, एक नया नोटिफिकेशन मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, अखिल भारती आयर्विक्यान संस्थान, राजकोट गुजरात, 360-010 आल इंडिया इस्टिचूट आफ मेडिकल साइंसेस, राजकोट गुजरात, द्वारा पब्लिश किया गया है यह Central Government का एक Autonomous Body है, जो PMSSY और Ministry of Health and Family Welfare के अंतरगत आता है यहाँ पर आप देख सकते हैं, Government of India इसका वेबसाइट भी यहाँ पर दिया गया है और यह जो लेटर नमबर है, यह रिफ्रेंज दिया गया है, लास्ट में 7257 यह लेटर नमबर है, 7257, आपडेट देख सकते हैं, 2712-2023 को पब्लिश किया गया है इन्होंने सबसे परले रिफ्रेंज दिया है, जो इन्होंने मैं आपको बता देता हूं मोटा मोटा कि आखिर यह जो notification है किसे समन्दित है तो कुछ दिनों पहले, एम्स राजकोट ने बिभिन पोस्टों के लिए एक notification जारी किया था उसके बाद जितने लोगों ने online आवेदन किया, online आवेदन के बिहाब पर उन्होंने एक exam लिया जो CBT टेस्ट था, उसका रिजल्ट किया और CBT टेस्ट का जो final result था non-faculty recruitment phase 1, लेटर नमबर ये है 5469, 7 October 2023 को उसका result प्रबिस किया गया उसके उपरान skill test हुआ और documents verification हुए उसके बाद जितने candidates वहाँ पर documents verification के लिए आये थे और जो skill test qualify किये थे, उनका जो final selection list है वो यहाँ पर जारी किया गया है या उन candidate का list है जो finally select हुए है और कुछ candidates ऐसे हैं जिनको selection नहीं मिला है, कुछ candidates ऐसे हैं जो wet-listed है तो तीनों प्रकार के candidates का यहाँ पर जिक्र किया गया है आप subject में देख सकते हैं, final list आप selected and wet-listed candidate जो selected है और wet-listed candidates है for non-faculty, group B and C post under aims, राजकोर्ट, after documents verification, skill test जो non-faculty post थे, group B और C के लिए, aims, राजकोर्ट में जिनका result, skill test और documents verification के बाद यह जारी किया जा रहा है इनों रिफ्रेंस संख्या दिया है, notification का और किस-किस date में आप यहाँ पर देख सकते हैं, documents verification जो था 12, 14 और 16 December 2030 को इम्स राजकोर्ट में conduct किया गया था और फिर the competent authority, यह final selection और wet-listed selection का list यह जारी किया करता है तो आप देखी यहाँ पर बहुत सारे post है, पहले technician का है तो जैसा कि मैं staff nurse के बारे में बात कर रहा हूँ, तो आए देखते हैं staff nurse का staff nurse का थोड़ा सा अंदर है, बहुत सारे post है, junior warden, housekeeper, junior engineer आप देख सकते हैं, storekeeper का है, dietitian का है, office assistant का है और यहाँ पर Q number, serial number है, आप देख सकते, staff nurse grade 1, nursing sisters चलिए हम देखते हैं, total post कितने थे, total post 58 थे, जिसमें 46 females के लिए थे, 12 जो post था, वो male के लिए था आप काटेग्री वाईच बात करें, तो unreserved category में 21 female के लिए था, 5 male के लिए था other by one cast में 12 female के लिए था, 3 male के लिए था, SC में 6 female के लिए था, 2 male के लिए था ST के में 3 female के लिए था, 1 male के लिए था, और economical worker section के लिए 4 female और 1 male के लिए यह post by category तरी वाइस था और उसी के भिहाब पर इन्होंने select किया है जो लड़के select हैं और कुछ candidates को इन्होंने विट-listed किया है कि सबोज जो selected candidates हैं वो जोईन नहीं करते हैं तो उसमें विट लिष्टेट को priority मिलेगा, आप यहाँ पर serial number 1 देख सकते हैं, यहाँ पर उसके पहले मैं आपको बता दू, इन्होंने देखिए, यहाँ पर दिखाया है, serial number, gender आपका कौंसा है, candidate ID, candidate का नाम यहाँ पर mention नहीं है, रेकिन candidates का ID, जब आप online application fill up की होंगे, तो एम स्राज क और उसके बाद आपको ID मिला होगा, data birth दिया है, category of selection किस category में selection हुआ है, status यहाँ पर देखिए, mean यह है कि आपका status क्या है, यहाँ पर देखिए, first serial number है disqualified, और यहाँ पर remarks दिया है, जो disqualified है, उनका remarks दिया है, remarks first candidate का क्या है, NOC not submitted, इन्होंने NOC documents verification के समय या उसके उपरान produce नहीं किया, जिसके card scene का selection नहीं हो पाया, आप उसके बाद देखिए, serial number two selected, selected, जो selected है, उनका कोई remarks नहीं है, इस प्रकार से देख सकते हैं, पुरा जितनी वेकेंसियां थी, उसके इसाफ से इन्होंने किया है, जितने भी disqualified हुए हैं, मैंने list देखा, क्यवल NOC के card हुए है कि NOC उन्होंने produce नहीं किया, इसलिए साथियों, मैं आप लोगों से हमेशा बोलता हूँ, कि जो लोग serving हैं, किसी भी, state government, central government, PSU में आप serving हैं, आप apply कीजिए, apply करने के साथ साथ, आप NOC के लिए जरूर आवेदन कीजिए, current employer से जहाँ पर आप apply हैं, जहाँ पर service दे रहे ह हैं, वहाँ से NOC ज़रूर लीजिए, otherwise आपको selection, final selection से अच्छा merit होने के बावजूद भी हाथ धोना पड़ सकता है, आप list में देख सकते हैं, मैं ये list आप लोगों को, इसका जो PDF है, telegram group में avail करा दूँगा, आप वहाँ पर आप check कर सकते हैं, भाकी एम साथ कोट का, जो website म ने बताया, वहाँ पर भी आपको मिल जाएगा, तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं, total, ये पूरा nursing officer काई है, ये देखे, वेट लिस्टेट का है, disqualified यहाँ पर भी देखिए, NOC not submitted, ये भी nursing काई है, ये भी देखे, staff nurse grade उनका है, ये पुरा, ये भी है, continue, और यहाँ तक है, total, total यहाँ तक है, उसके बाद, R जो है, अपर division clerk का start होता है, तो यहाँ तक यह है, total मैंने आपको दिखा दिया, और आप जो भी candidates exam दिये थे, अगर उनको पता चल गया है, तो ठीक है, नहीं तो आप इसमें से हमारे telegram channel को join करके, आप PDF को देख सकते हैं, और अंत में, मैं मैं सभी candidates को बढ़ाई देना चाता हूँ, शुबकामनाय देना चाता हूँ, नए साल के पहले, जिनका अंति मुरूब से chain इस post के लिए हुआ है, आप लोगो धेट सारी बढ़ाईयां, शुबकामनाय है, एक अच्छे job के शुरुवात के रिए, central government की job है, पेमेंट अच्छा है, और अच्छे से आप लोग वहाँ पर शेमाएं दीजिए, बाकी जो candidates वेट लिष्टेड हैं, उनको भी शुबकामनाय है, कि हो सकता है, कि किसी candidate का दूसरी जिए सेलेक्शन होने के उबरात आपको भी chance मिल सकते हैं, और जो किसी कारण से disqualified हुए है, उनका final selection नहीं हुआ है, उनको निराश होने की ज़रूरत नहीं है, आपको बहुत सारे अशर मिलेंगे, जिस कारण से आप disqualified हुए हैं, उस कारण को हटाईए, उस चीज को rectify कीजिए, और life में आगे बढ़िए, आशा करता हूँ, हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो